हेलो एवरीवन, मैं RadheTailor. आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ Bell Bottom Jeans Ki Length कैसे बनाते हैं और आप इसे कैसे सीख सकते हो। इस वीडियो में मैं आपको लाइव एग्जांपल ही बना के बताऊंगा Bell Bottom Jeans Ki Length कैसे होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारे पास है मैंगो ब्रांड की Bell Bottom Jeans और हमें इसकी जो Length करनी है वो ये एक लेडीज़ Jeans है और मुझे इसकी Length बनानी है। इसकी सेम फिनिशिंग के साथ मुझे इसकी Length करनी है और इसकी जो Length है वो मुझे रखनी है 40। आप इसे देख सकते हैं, इसका Length 40 रखना है। सो, दोस्तों, हमें इसका जो मोरी है उसकी सेम फिनिशिंग, ओरिजिनल फिनिशिंग लगानी है। आप इसे देख सकते हैं, ये थोड़ा ऊंचे ऊपर नीचे है, उसको सेम फिनिशिंग में लगाना है। इसको बनाने के लिए हमें चाहिए कॉर्न, एक मोटा सा धागा चाहिए होगा। सो हमारे पास ये कॉर्न है। इसके अलावा हमें चाहिए एक मेजर टेप, हम इसको मेजरमेंट करेंगे। उसके अलावा हमें चाहिए होगा चौक और हमें चाहिए होगा एक कैंची इसको कटिंग करने के लिए। इसके अलावा हमें चाहिए होगा कटर और हमें चाहिए होगा एक हथौड़ा। उसके अलावा हमें चाहिए होगा एक मशीन। सो हमारे पास ये जुकी मशीन है। सो, दोस्तों, इस Bell Bottom Jeans की हम कर लेते हैं कटिंग और हमें इसकी जो Length रखनी है 40 रखनी है और इसका जो प्रॉपर फिनिशिंग है वो यही अटैच करना है। सो हम इसका Length माप लेते हैं, एकदम 40 फ्लोर टच इसकी Length वो आनी चाहिए। सो इसको कमर से मापना है और हमें इसका जो Length रखने वाला है वो एकदम 40, एकदम एग्जैक्ट 40 इसकी Length रखनी है। और मैं इसको निशान मार लेता हूँ और इसके लाइन से मैं पूरा कट कर लेता हूँ। दोनों पैर को एक साथ में रख के कट करूँगा ताकि 19-20 ना हो। सो दोस्तों, आप इसे देख सकते हैं, ये पैंट हो चुका है कटिंग और इसका जो फिनिशिंग है ये वापस अटैच करना है मुझे। नीचे का जो है ये बीच का भाग हटा देना है। सो दोस्तों, हमारे पास जो ये कटर है इसकी मदद से मैं इस मोरी को ओपन कर लेता हूँ। मुझे इसकी जो सेम फिनिशिंग है वो नीचे अटैच करनी है। सो इस मोरी को खोल के वापस से कट करके मैं इसे अटैच करूँगा और आपको बहुत ही खास ध्यान रखना है कि ये कटे ना फटे ना कहीं से, नहीं तो आपको अटैच करने में प्रॉब्लम आ सकती है। बहुत ही ध्यान से इसको खोलना है और मैं इसे ओपन कर लिया हूँ। सो दोस्तों, आप इसे देख सकते हैं, ये ओपन हो चुका है। सो दोस्तों, मैं इसका धागा भर लेता हूँ और इसका जो मोरी है वो मुझे इस मोरी को वापस अटैच करना है और मैं इसका जो बीच का भाग है वो कट कर लेता हूँ। सो आपको थोड़ा सा मार्जिन रख के इस मोरी को कट करके हटा लेना है। सो दोस्तों, बड़े ध्यान से इसको कट करना है और हमारी ये जो मोरी है वो कट हो चुकी है और इसकी जो दूसरी मोरी वो मैंने कट कर लिया है। और अब मैं इसका जो स्टिचिंग है, इसका जो मशीन का जो स्टिचिंग है वो सेट कर लेता हूँ। तो हम इसकी स्टिचिंग रखेंगे एकदम 5 नंबर पे, बड़ी सी स्टिचिंग रखेंगे। इसकी स्टिचिंग अच्छे से सेट करनी है हमको। उसके बाद मैं इसका जो धागा है वो अच्छे से रख, आ, सेट कर लेता हूँ। इसका जो मशीन का जो धागा है वो अच्छे से इसे सेट करना है। आपको किसी और वीडियो में आपको बता दूंगा कि इस मशीन का धागा कहाँ कहाँ से कैसे सेट करना है। सो अब हम इसको जो है, इसकी जो स्टिचिंग है वो चेक करेंगे कितनी अच्छी आ रही है। अगर सेट करने की ज़रूरत है, इसका जो स्टिचिंग है वो सेट करना पड़ता है कभी कभार। अगर आप Jeans बना रहे हो या कॉटन बना रहे हो, सबका स्टिचिंग सेट करना अलग अलग रहता है। तो हम इसका जो Jeans का जो मोरी लगाने वाले हैं तो इसके लिए हम इसका जो स्टिचिंग है वो सेट करेंगे। सो आप इसे देख सकते हैं, स्टिचिंग करने के बाद कुछ ऐसी स्टिच आ रही, थोड़ा सा लुफ्त छोड़ रहा है। तो मैं इस जो इसकी स्टिचिंग है ऊपर से थोड़ा सा फिट कर देता हूँ ताकि स्टिचिंग थोड़ा सा निखर के आए, प्रॉपर इसकी स्टिचिंग फिनिशिंग दिखना चाहिए। सो मैं इसका जो स्टिचिंग है वो चेक कर लेता हूँ। सो आप इसे देख सकते हैं इसकी जो स्टिचिंग है वो मैंने कर ली है और आप इसे देख सकते हो इसकी स्टिचिंग एकदम प्रॉपर आ रही है। ऐसी फिनिशिंग के साथ हमें इसकी जो स्टिच करनी है। सो, दोस्तों हमारी जो बेल बॉटम jeans है मुझे इसकी करनी है, नीचे की जो मोरी है वो काफ़ी बड़ी आती है और Jeans कट करने के बाद हो जाता है छोटा। सो, दोस्तों ये मोरी काफ़ी बड़ी है और Jeans छोटा हो गया है, इसके बीच का कपड़ा हमने हटा दिया है। इसके बाद हमें जी इसकी जो बेल बॉटम jeans है इसकी जो मोरी है वो छोटी करनी पड़ेगी क्योंकि ये मोरी बहुत ज़्यादा बड़ी है। तो इसके माप का लेवल में माप करके फिर हम उसको स्टिच करेंगे। दोनों मोरी को एक साथ में रख के दूसरा मोरी भी स्टिच कर लेते हैं। सो आप इसे देख सकते हैं ये दूसरा मोरी मैं स्टिच कर लेता हूँ और इसका जो काफ़ी सारा एक्स्ट्रा बचा हुआ कपड़ा है उसको हमें कट करके हटा देना है। दोस्तों इसकी जो मोरी है वो मैंने स्टिच कर लिया है और आप इसे देख सकते हैं इसका जो थोड़ा सा मार्जिन रख के फिर आपको इसे कट करना है, ज़्यादा मार्जिन नहीं रखना है, आपको इसे एकदम थोड़ा सा ही मार्जिन रखना है। सो आप इसे देख सकते हैं एकदम थोड़ा सा मार्जिन रख के मैंने कट कर लिया है। और अब इसका जो मोरी है वो पैंट के हिसाब से एकदम परफेक्टली बैठ रहा है कि नहीं वो एक बार चेक करेंगे। इससे थोड़ा सा दो डोरा छोटा होना चाहिए, ना ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, नहीं तो नीचे से खिंच जाता है। सो आप इसे देख सकते हैं एकदम दो डोरे का फ़र्क आ रहा है, एकदम पैंट के लेवल में आ रहा है, बस दो डोरे का फ़र्क आ रहा है, थोड़ा सा छोटा होना चाहिए तो ये एकदम परफेक्टली बैठा है। और अब हम इसको जो है वो स्टिच कर लेते हैं। इसका जो फिनिशिंग है वो अटैच करना है नीचे ताकि फिनिशिंग जो है वो ओरिजिनल फिनिशिंग लगे। इसका जो रफ फिनिश है वो इसमें अटैच होना चाहिए। सो आप इसे देख सकते हैं, आपको इसे इस तरह से रखना है और इसको उल्टा कर लेना है और चारों साइड से इसको सो इसको चारों साइड से हम इसको स्टिच कर लेते हैं। इसको बड़े ही आराम से आपको स्टिच करना है, बड़े ही प्यार से, आपको कोई भी साइड खींचना है बिल्कुल नहीं, एकदम हल्के हाथ से एकदम प्यार से आप इसको रखना है और धीरे धीरे आपको इसे स्टिच करना है, बहुत ही ध्यान से स्टिच करना है, बिल्कुल भी खींचना नहीं है। सो आप इसे देख सकते हैं एकदम आराम से आपको इसको चारों साइड से बिठाना है और स्टिच मार लेना है। एकदम हल्के हाथ से बिठाना है, बिल्कुल भी खींचना नहीं है, एकदम आराम आराम से बिठाए, कोई भी जल्दबाजी ना करे। मौर्य को बनाने में कभी भी जल्दबाजी ना करे, एकदम आराम आराम से बिठाए। सो आप इसे देख सकते हैं ये स्टिच हो चुका है और अब इसकी जो दूसरी मौरी है वो भी फटाफट मैं इसको स्टिच कर लेता हूँ। सो दोस्तों इसकी जो दूसरी मौरी है वो भी अच्छे से स्टिच कर लेते हैं। आपको इसे बहुत ही आराम से स्टिच करना है और बहुत ही ध्यान से स्टिच करना है और इस बात का बहुत ही ख़ास ध्यान रखना है आपको कि इसकी जो लाइनिंग है वो परफेक्टली बैठनी चाहिए, ज़रा भी इधर उधर नहीं होना चाहिए। तो आपको इसको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, इसकी जो लाइनिंग है वो परफेक्टली बैठनी चाहिए और कहीं से भी क्रीज ना पड़े, इस बात का भी आपको बहुत ख़ास ध्यान रखना है। अगर आपको बहुत ज़्यादा आपने दूसरा भी मौरी को खींच लिया तो आपको इस पैंट में क्रीज पड़ सकती है, वो क्रीज बिल्कुल ना पड़े, इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। और अच्छे से स्टिच कर लिया। सो दोस्तों हमने इसको स्टिच कर लिया, आप इसे देख सकते हैं एकदम परफेक्टली स्टिच कर लिया और हमारा जो लाइनिंग है वो मैच हो रहा है। और अब इसकी जो ऊपर की जो पक्की सिलाई होती है जिसको फिनिशिंग बोला जाता है, एकदम अच्छे से हम इसको बिठाएंगे। इसकी जो मोरी है वो ऊपर से स्टिच लगाई जाती है और आपको जो ये हथौड़ा है वो इस पर मारना पड़ता है, नहीं तो आपकी सुई टूट सकती है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा मोटा हो जाता है, इसलिए आपको हथौड़ा यूज़ करना पड़ेगा यहाँ पे।
और आप इसे देख सकते हैं, इसकी जो मोरी है वो अंदर मोड़ना है, उसके बाद आपको एक भी धागा वागा बाहर नहीं निकलना चाहिए। आपको इसे अच्छे से बिठाना है और अच्छे से प्रॉपर फिनिशिंग के साथ बिठाना है और इसका जो भी धागा निकले वो आपको इसे कट कर लेना है। सो आप इसे देख सकते हैं बैक साइड का कोई भी धागा नहीं है, इसको बड़े ही अच्छे से हमने इसे बिठाया है और अब इसको जो है अच्छे से धागा वागा जो भी निकलता है वो सब अंदर डाल देंगे और अच्छे से हम इसको स्टिच कर लेते हैं। और आप इसे देख सकते हैं इसकी जो सिलाई है वो एकदम कॉर्नर पे मारनी है ताकि इसकी जो फिनिशिंग है वो एकदम प्रॉपरली दिखे। सो आप इसे देख सकते हैं एकदम प्रॉपरली एकदम कॉर्नर पे सिलाई मारनी है, इसको अच्छे से मारनी है बड़े ही ध्यान से और एकदम आराम से मारनी है। ये काम में बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें, एकदम आराम आराम से ध्यान से ये काम करें। सो आप इसे देख सकते हैं एकदम मैंने एक भी धागा इधर उधर नहीं, एकदम परफेक्टली सारा धागा अंदर डाल के स्टिच किया है। सो आप इसे बहुत ध्यान से स्टिच करें। सो एकदम आराम आराम से स्टिच करें। सो आप इसे देख सकते हैं ये स्टिच हो चुका है और इसका जो धागा है वो पूरा कट कर लेता है। चारों साइड से धागा वागा कहीं रहना नहीं चाहिए, नहीं तो खींच करे वो पैंट का फिनिशिंग बिगड़ सकता है, खुल सकता है। सो आप इसको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, इसकी जो फिनिशिंग है वो एकदम अच्छे से आनी चाहिए। सो आप इसे देख सकते हैं इसकी एकदम परफेक्ट फिनिशिंग, एकदम ओरिजिनल फिनिश जो होता है वो बैठ गया है और एकदम परफेक्टली दिख रहा है। और मैं इसका जो दूसरा मोरी है वो भी स्टिच कर लेता हूँ और फटाफट हम इसको स्टिच कर लेते हैं। सो, दोस्तों इसकी जो दूसरी मोरी होती है वो भी हम इसको फटाफट से स्टिच कर लेते हैं और आपको इसको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा खींचना भी नहीं है। ऐसे अगर आप खींचोगे तो इसका मोरी का बहुत ज़्यादा ब्रॉडनेस बढ़ जाएगा, तो इसको बहुत ही आराम से आपको इसका स्टिच करना है। सो आप इसे देख सकते हैं इसकी जो परफेक्ट फिनिशिंग आती है आनी चाहिए वो एकदम परफेक्टली आया है। और अब इसकी जो Length हमने की है, इसकी जो हमने Length की है वो फोर्टी की है और इसका जो फिनिशिंग है वो हमने ओरिजिनल लगाया है। नॉर्मल दूसरा रफ Jeans का जो फिनिश होता है वो उस तरीके से आती है, तो हमने इस तरीके की पैंट की जो फिनिशिंग है वो अटैच की है। सो आप इसको देख सकते हैं कि इसको पैंट को मोड़ना नहीं होता है जब बल्कि इसका जो ओरिजिनल होता है वो लगाया जाता है। और हमने इसका बीच का बचा हुआ कपड़ा, ये जो बचा है ये उसका बचा हुआ कपड़ा है वो अब इसको हटा देते हैं। सो अब इसका जो Length है वो माप लेते हैं प्रॉपरली। हमने इसको 40 Length किया तो ये परफेक्ट इसकी Length 40 आई है। सो हम इसे चेक कर लेते हैं। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं एकदम परफेक्टली 40 Length आ चुकी है। अगर आप इसको पैंट को ख़रीदना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ जाके इसे खरीद सकते हो।
Bell Bottom Jeans Ki Length कैसे बनता है और किस तरह से बनता है। सो दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो, लाइक कीजिए। आपका कोई भी डाउट या क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट करें। ये वीडियो उनके साथ जरूर शेयर करें, टीचिंग में इंटरेस्ट रखते हो ये वीडियो उनके साथ ज़रूर शेयर करें। आज के वीडियो में इतना ही। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.